इसके लिए देखिए हमने ये 6 नंबर की सलाई लिए हुई है और चुन्नी से हमने एक एक किंच की पट्टी निकाल रखी है आप साड़ी चुन्नी आपके पास कोई कपड़ा है आप उससे बना सकते हो तो ये देखिए इसमें अगर जिसको फंदा डालना नहीं आता वो भी बना सकते है क्योंकि इसमें फंदा डालने की जरूरत नहीं है एक नॉट लगाएंगे ये देखिए हमने एक नॉट लगा लि इस तरह से पट्टी को सलाई के उपर लपेटते हुए हमें फंदा बढ़ाना है सिर्फ ये धियान रखना है कि हमें फंदा दोनों ही साइड से बढ़ाना है फ्रेंड्स सिर्फ एक साइड से नहीं ये देखिए तो ये दो फंदा हो गया वैसे इधर भी पट्टी को सलाई के उपर लपेटते हुए फंदा बढ़ाना है देखे अगर आप दोनों साइट से फंदा नहीं बढ़ाओगे तो डिजाइन खराब हो जाएगे बहुत ही ज्यादा आसान है इसको बनाना यह देखे इसी तरह से हमें दोनों साइट से ही पट देखे दो, तीन, चार यह जो फंदा बढ़ाया है इसको भी बूल लेंगे पांच एक फंदे से हमने शुरू किया था देखे पांच फंदा हो गया इसी तरह से दोनों साइट से पट्टी को सलाई के उपर लपेटते हुए हमें फंदा बढ़ाते जाना है देखे दो, तीन, चार, पांच, छे, यह फंदा जो बढ़ाया है इसको भी हमें उल्टाई बना लेना है देखे फ्रेंड्स बीच में कुछ नहीं करना है सिर्फ साइट से पट्टी को सलाई के उपर लपेटते फंदा बढ़ाना है बीच में सवही फंदों को उल्टा-उल्टा बोनते जाना है यह देखे देखिए इसको बनाना कितना आशान है यह देखिए जो पहली बार बना रहा है वो भी बहुत आसानी से बना सकते है फ्रेंड्स आप पूरी वीडियो देखा करो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा क्योंकि मैं आपको एक एक चीज बना करके बताती हूँ यह देखिए फ्रेंड्स मेरी पूरी कोशिस होती है कि जो अभी नए नए पैयादान बनाना सीख रहा है वो भी हमारी वीडियो को देख करके बहुत अच्छे से पैयादान को बना ले उसके बाद भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो मैं आपके कमेंट का जवाब देने के पूरी-पूरी कोशिस करूँगे यह देखे देखें पट्टी को इस तरह से लपेटते हुए फंदा बढ़ाना है दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा यह देखें इसी तरह से आप जितना बढ़ा बनाना चाहो इसी तरह से दोनों साइट से पट्टी को सलाई के उपर लपेटते हुए फंदा बढ़ाते हुए आप कितना भी बढ़ा बना सकते हो मैं इसको 43 फंदे तक बना लेती हुए फिर आगे क्या करना है वो मैं आपको दिखाऊंगे देखिए फ्रेंड्स हमने इसको 43 फंदे बढ़ा लिया है दोनों साइट से पट्टी को सलाई के उपर लपेटते हुए दो, चार, छे, आठ, दस, बारह, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 41, 43 अब तक तो हमने क्या किये थे कि एक एक करके दोनों साइट से हमने फंदा बढ़ाया था अब यहां से थोड़ा साईट है Jeanne अब हम दो का एक करते हुए यह देखिए, दो फंदे को हमने एक साथ लिया, इसको बना दिया, तो यह देखिए एक फंदा कम हो गया, यह देखिए, अब हमें दोनों साइट से एक एक फंदा घटाना है, जैसे जैसे हमने एक फंदा बढ़ाया थे, वैसे जैसे घटाना है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चोद, पंदर, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, अब यह देखे, पट्टी खत्म हो गए, तो पट्टी को कैसे जोड़ते हैं, वो मैं आपको भी बताऊंगे, देखे, इस पट्टी के बीच में, इस पट्टी को रख करके, देखे, इस तरह से इसके बीच में, ले करके ऐसे रोल कर देंगे, तो बिलकुल भी पता नहीं चलता है, फ्रेंट्स के, कहां हमने पट्टी को जोड़ा है, तो 23, 24, देखे, 25, फिर इसका यह सिरा जो है, किनारा इसको भी इधर इसमें ले करके रोल कर लेंगे, 26, 27, 28, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37, 38, 49, 40, 41, 42, यह देखे, एक फंदा हमने इधर से घटा दिया था, यहां से, एक फंदा घटा दिया थो, तो एक फंदा कम हो गया, 42 फंदा बच गया, अब यह देखे, इसी तरह से हम इस साइट भी घटाएंगे, फ्रेंट से यह ध्यान रखना है कि जैसे हमने दोनों साइट से फंदे बढ़ाएंगे, वैसे हमें दोनों साइट से घटाना है, ने तो डिजाइन खराब हो जाएगे, यह देखे, दो फंदा हमने लिया, इसको बोन दिया, एक फंदा बचा, देखे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चोद, पंदर, सोल, सत्र, अठार, उन्नेस, बीस, एकेस, बाइस, तेर, चोबिस, पचिस, चबिस, सताइस, अठाइस, उन्नतिस, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, 44, 41, 55 1993 देखें दोनो साई से हमने एक एक फंदे कम कर दिये एक फंदा हमने हमने इहां से घटा दिया और एक फंदा यह से यह देखें वैसे ही फिर हम फंदे घटा आएंगे देखें एक साथ हमने लिया, इसको इस तरह से बोन दिया, एक फंदा बचा, तो इस तरह से यहाँ पर दो फंदे घट गया, बाकी बीच में हमें कुछ नहीं करना है, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बोनते जाना है, यह देखे, सभी फंदों को हमने बना लिया है, एक बार मैं और आपको दिखा देती हूँ, फंदा घटा करके, यह देखे, दो का एक करते वे हमें, फंदा घटा देना है, यह देखे, तेस साइड से भी दो फंदा घट गया, दो फंदा इस साइड से घट गया, ऐसे ही, दोनों साइड से एक एक फंदा घटाते वे, सभी फंदों को घट लाश्ट में यहां पर यहां पर जैसे एक फंदे से हमने स्टार्ट किया था इतना बना लेते हैं पूरा यह देखिए फ्रेंड्स पूरा बॉक्स बन करके त्यार हो गया है दोनों साइड से हमने एक एक फंदा घटाते वे लाश्ट में यहां सभी फंदों को बन कर दिया है तो यह देखिए आप इसके ऊपर हाट से बनाने के लिए जो हमें कली बनानी है वो मैं आपको बनाना बताऊंगे तो देखिए इस तरह से इसमें 12 फंदे डाल लेंगे यह देखिए, मैंने इसको 40 फंदे का बनाया हुआ है, तो इस विए से मैं इसमें 12 फंदे डाल रही हूँ, आप इसी तरह से और और बड़ा बनाओ, तो और ज्यादा इसमें फंदे डाल सकते हो, तो यह देखिए, एक नॉट मैंने लगा लिया, अब इस तरह से क्रॉस कराते अब आध्र नॉट और न चांई है, तो इसी तरह से मैं इसमें 12 फंदे डाल लूँगे, इसके लिए मैंने एक कली बना लिया हुआ है, इसी तरह कर दूसरी कली हम हमें बनाना है, तो इसको आप जो फंदा डालना है, वो फंदा डालके आप इस तरह से रखिए इसको इसार इस तरह से नाप करके आप बना सकते हो, देखिए हाफ यह आना ची आधा और आधा इधर का, यह जो फंदे बंद करेंगे कली का, तो यह इसका आधा बन जाएगा, तो इस तरह से आप नाप के भी ले सकते हो, यह देखिए, तो इसी तरह से हम इसको बनाएंगे, जैसी यह कल लाइन बनाना स्टार्ट करूंगे, यह देखे, दो फंदे हो गए, तीन, इसी तरह से सभी फंदों को उल्टा-उल्टा बनाते जाना, इस तरह से फंदा डालते हैं, तो पहली सलाई आराम से बनाते हैं, देखे, हमने सभी फंदों को बना लिया, अब नीचे से यहां से हमें उपर से कुछ भी नहीं करना है, नीचे से एक-एक फंदा छोड़ते जाएंगे, यहां पर एक फंदा छोड़ दिया और यहीं से पलट जाएंगे, देखे, जैसे मैंने यह भी बनाया है, तो इसमें हमने इक-एक फंदा छोड़ा है, उपर से कुछने करना है, उपर से पहला फंदा उतार करके इसको बनाते जाना है, तो देखेaya, यही से पलट जाएंगे, सीधे साइड से कुछ नहीं करनाा है, सभी फंदों को उल्टर-उल्टर बना लेना है, मैं आपको यह एक कलर से बन मैं आपको एक ही चुन्नी से बना करके इसको बता रही हूँ आप इस तरह से आपके पास सिर्फ प्लेन एक कलर हो तो उससे भी आप बना सकते हो तो सीधे साइड से सभी फंदों को बना लिए पट्टी को पीछे करेंगे इसको इस तरह से सीधा बून लेंगे यह जो पहला फंदा होता है इसको हमें एक साइड से बनाना होता है यह देखिए इस तरह से सीधा हमने बना लिया तो इस साइड से हमने बून लिया अब इस साइड से हमें इसको नहीं बूनना है इसर साइड से इस तरह से उतार लेंगे बाके इसी तरह से सभी फंदों को बनाते जाएंगे उल्टा उल्टा बीच में कुछ भी नहीं करना है लाश्ट में फिर एक फंदा जैसे हमने छोड़ा था वैसे ही छोड़ देंगे उपर से फ्रेंड्स कुछ नहीं करना है यह देखिए पहले एक फंदा छोड़ा था एक फंदा और यहाँ पे छोड़ दिये और यहीं से पलट जाएंगे और सीधे साइड से कुछ नहीं करना है आप एक कलर से जब बनाते हैं तो आप उल्टा सीधा कोई किसी साइड भी रख सकते हो क्योंकि दोने साइड एक जैसे ही बनता है तो आप यह सीधे साइड से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है देखें लाश का फंदर आ गया पट्टी को पीछे करेंगे इस फंदे को इस तरह से सीधा बून लेंगे यह देखें पहला फंदर यह उतारते हैं तो यह बहुत अच्छी डिजाइन आती है इस तरह से चोटी सा बन करके आता चेंज सा अब देखें सीधे साइट से हमने इस स्फंदे को बना लिया था तो अब यह उल्टे साइट से स्फंदे को बूने आ आ हुआ देखे लाश्ट में यहाँ पर एक फंदा और छोड़ दिया और यही से पलट जाएंगे तिसी तरह से हमें नीजे से एक फंदा छोड़ते जाना है देखे और यहाँ से पहला फंदा उतारते जाएंगे देखे सीधे साइड से सभी फंदों को हमने बना लिया है अब यह पहल और हमें डिजाइन उल्टे साइड से बनानी है, सीधे साइड से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है, यह देखिए, अब यहाँ पर एक फंदा और छोड़ देंगे, और यही से पलट जाएंगे, फ्रेंड्स अगर आप पूरी वीडियो देखोगे तो आपको आपने फंदा उतारेंगे, यह देखिए, बाकी की फंदों को इसी दर आसा उल्टा उल्टा बोनते जाएंगे, देखिए, सभी फंदों को बना लिया है, यहाँ पर एक फंदा छोड़ देंगे और यही से पलट जाएंगे, इसी तरद से एक करते हुए, हमें यहाँ तक सा लेना है लाश्ट में जब यहां दो फंदा रहेगा इतना बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि आगे क्या करना है उससे पहले फ्रेंड्स आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कुछ समझ में नहीं आय तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मेरे पायदान आपको कैसे लगते हैं यह भी कमेंट करके बताएं यह देखे एक-एक करके हमने सभी फंदों को छोड़ दिया है लाश्ट में यह दो venha बच है इसको भी बना लेंगे देखे पट्टी को पीछे किया इस तरह से तो यह एक कली बनकरके तयार हो गई है देखे एक-एक करके हमने फंदे छोड़ दिये हैं, तो इसी तरह से आप जितना भी बड़ा बनाना चाहो, 20 फंदे, 30 फंदे, 40 फंदे, कितना भी बड़ा बनाना चाहो, तरीका सेम है, ऐसे ही बनाने का है, नीचे से एक फंदा बस छोड़ते जाना है, और उपर से ये पहला फंदा उतारते हुए, ब देखिए लाश तक सभी फंदों को हमें बना लेना है जैसे हमने एक एक फंदे ये छोड़े थे जितने भी सभी फंदों को हमें वापस बना लेना है तो देखिए इसको बनाना कितना आसान है और बहुत जल्दी बन जाता है देखे के करके हमने जितने फंदे छोड़े थे सभी फंदों को हमने बना लिया है तो देखे यह एक कली बन करके तयार हो गई है वापज इस साइट से भी सभी फंदों को हमें उल्टा-उल्टा बना लेना है क्योंकि सीधे साइट से कुछ नहीं करना हमें डिजाइन उल्टे साइट से बनाना है तो यह देखें सीधे साइट से सभी फंदों को बना लिया है अब पहला फंदा उतारेंगे यह दूसरी कली मैं आपको बना करके बता रही हैं बाकि सभी फंदों को इस दरह से बूनते जाएंगे जैसे पहले हमने एक फंदा छोड़ा था वैसे यहां पर एक फंदा छोड़ देंगे और यहीं से पलट जाएंगे वैसे हमें सभी कल्यों को एक एक फंदा छोड़ते वे बनाते जाना है सिद्धे साइड से सभी फंदों को उल्टा उड़ा बना लेना है देखें सभी फंदों को हमने बना लिया लाश्ट में एक फंदा छोड़ देंगे तो पहले एक फंदा छोड़ा था एक फंदा इस बार फिर छोड़ दिये और यहीं से पलट जाएंगे तो जैसे हमने ये कली बनाई थी, वैसे ये ये दूसरी कली भी हमें बनानी है, नीचे से एक फंदा सिर्फ छोड़ते जाना है, उपर से कुछ भी ने करना, पहला फंदा उतार के हमें बनाना है, तो देखे, इसी तरह से मैं इसके तीन कली बना लोंगे, इस तरह से इसके ती 3 कली बनी हुई है ऐसे मैं इसकी वी 3 कली बना लोंगे जो मैंने तीन कली बताया है उसको काट दोगे na अब आगे जो मैं बता रही है उसको जोड़ दोगे देखें इसी तरह से एक एक फंदा घटाते वे इसमें टोटल 6 कली बन जाएगे तो ये राउंड से 2-2 फंदा छोड़ करके बनाते हैं तो 12 कली बनती है अगर 3-3 फंदा छोड़ के बनाएंगे तो 18 कली बनेगी तो यह मैं 1-1 फंदा छोड़ करके बना रही हूँ तो इसमें टोटल 6 कली बन जाएगे तो इसी तरह से मैं इसकी 6 कली बना लेती हो, फिर आगे क्या करना है, वो मैं आपको बताऊंगे, यह देखे, फ्रेंड्स, पूरी कली बन करके तयार हो गई है, अब क्या करना है, दो का एक करते हुए, सभी फंदों को बन कर देंगे, यह देखे, दो फंदा एक साथ लिया, बना दिया, एक फंदा बचा, वापस सलाई में डाला, आगे से एक फंदा और ले लिया, देखे, दोनों को एक साथ बना दिया, सिर्फ यह ध्यान अखना है, यह बहुत ज़्यादा लूज, या बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, फिर सलाई में डाला, आगे से एक फंदा लिए इसी तरह से सभी फंदों को बंद कर देगे देखिए फ्रेंड्स सभी फंदों को हमने बंद लिए अब देखिए इसके साथ इसको सिलना है कैसे सिलना है वो मैं आपको को दिखा रही हों देखिए एक हमें यहां पर इस तरह से रख लेना है देखिए इस तरह से इसको यहां पर इस तरह से रख लेंगे और दूसरा हमें इस तरह से रखना है देखिए यहां पर ऐसे तो देखिए यह खुबसूरा सा हाट से पायदा नहीं बनेगा तो देखिए इस तरह से हमने इसको दोनों को रख दिया है और हमें इसलाई करना है इसका तो यह देखिए इसके लिए हमने यह बड़ी सुई और मोटा धागा लिया है अगर धागा पतला होगा तो सिलाई तूट जाएगे तो देखिए यहां से इसको हम सिलना श्टार्ट करेंगे यह देखिए इस तरह से निकाल लिया एक नोट लगा लेंगे यहां पर जिससे के सिलाई यह दाग अगर निकले नहीं देखिए और इसका ये देखिए किनारा जो है यहाँ पर जैसे हमने ये के करके फंदा बढ़ाया है फिर ये घटाया है तो ये जो किनारा है यहाँ पर ये देखिए इस तरह से इसको सिलेंगे देखिए दोनों साइट से इस तरह से लेते हैं हमें सिलते जाना है देखिए इस तरह से सिलाई करते हैं तो इधर बिल्कुल भी धागा दिखाई नहीं देता है कि सिलाई कहां पर होई है देखिए इधर बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा है तो इसी तरह से ये कली इस साइड और ये दूसरी कली इस साइड को ऐसे सिल लेंगे यह देखिए friends होर्ट सेप का यह पायदान बन करके तियार हो गया है देखिए देखने में कितना खुबसूरत लग रहा है देखिए आपको यह पायदान के वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं अगर कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं थेंक यू